Engineers India limited एक leading global engineering consultancy company है। कंपनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस के अंतर्गत काम करती है। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Engineers India Limited के शेयर्स के बारे में, क्या है इसका रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल, किस लेवल पर हमें इसमें एंट्री करनी चाहिए और क्या है इसका शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म टारगेट। साथ ही हम कंपनी के कुछ की डेटा को ही एनालाइज करेंगे। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक, जहां आप आज एनालाइज करने जा रहे हैं Engineers India Limited के शेयर्स को। Engineers India Limited यानी EIL एक ग्लोबल engineering consultancy प्रोवाइड करने वाली कंपनी है। कंपनी NSE और BSE दोनों स्टॉक एक्सचेंज के अंदर ट्रेड होती है। शेयर का मार्केट कैप्चरिंग है 11,006.78 करोड़ का। शेयर का प्राइस सेवेंटी रुपीज़ के लो से हाई तक पहुंचा था 273 तक, और अभी करंट प्राइस इसका वन नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का। आज शेयर के अंदर काफ़ी अच्छी मूवमेंट देखी गई है और शेयर 12.2% के हाई तक पहुंचा और क्लोज हुआ है। कंपनी का रिपोर्ट कार्ड देखते हैं तो क्या स्थिति है इसके अंदर देखेंगे। पी रेशियो है 29.59 का, अर्निंग्स पर शेयर है 6.09 की, सेल है 856.33 की, फेस शेयर की फेस वैल्यू है फाइव रुपीज़ की। लास्ट बोनस दिया है कंपनी ने वन इस टू वन का, यानी एक शेयर के ऊपर एक शेयर का बोनस दिया था कंपनी ने। लास्ट डिविडेंड दिया था 40% का। कंपनी का बोनस रिकॉर्ड को हम देखेंगे तो कंपनी का बोनस रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहा है। कंपनी चार बार अपने शेयर होल्डर्स को बोनस दे चुकी है। एक बार 99 में दिया था टू इस टू वन का, अगेन नाइन टेन में दिसंबर दिया था टू इस टू वन का, टू थाउजेंड टेन में टू इस टू वन का और टू थाउजेंड सिक्सटीन में वन इस टू वन का कंपनी बोनस शेयर दे चुकी है। अगर हम कंपनी के डिविडेंड रिकॉर्ड को देखेंगे तो ये भी बहुत शानदार है। कंपनी बहुत लगातार अपने शेयर होल्डर को डिविडेंड देती आई है। काफ़ी लंबे समय तक लगातार शेयर पे पर कंपनी डिविडेंड देती आई है। ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर के अंदर फोर्टी परसेंट का, ट्वेंटी थ्री के अंदर कंपनी दो बार डिविडेंड दी, दी थी ट्वेंटी परसेंट और सिक्सटी फोर्टी परसेंट का। ट्वेंटी टू के अंदर अगेन कंपनी ने दो बार डिविडेंड दिया था ट्वेंटी परसेंट और फोर्टी परसेंट का। इस, हम इससे देख रहे हैं कि लगातार कंपनी अपने शेयर होल्डर को बहुत अच्छा रिटर्न देती आई है as a form of the dividend. Company के एक साल के चार्ट को हम एनालाइज करेंगे तो देखेंगे कि शेयर का प्राइस 71 के लो से पहुंचता हुआ हाई तक पहुंचा था। साथ ही कंपनी के शेयर के अंदर बहुत अच्छी वॉल्यूम हम देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत अच्छी वॉल्यूम है शेयर के अंदर। कंपनी का शेयर जो था काफ़ी हाई तक पहुंचा था। अगर हम इसके फिफ्टी डी एम ए और टू हंड्रेड डी एम ए को एनालाइज करेंगे, यहाँ पर आपको दिखाऊंगा कि कंपनी का जो शेयर का फिफ्टी डी एम ए और टू हंड्रेड डी एम ए है उसकी पोजीशन क्या है। तो इसका जो फिफ्टी डी एम ए है वो है 206.28, जबकि टू हंड्रेड डी एम ए है इसका 166.98 का। और करंट में जो शेयर है वो अपने टू हंड्रेड डी एम ए से ऊपर लेकिन फिफ्टी डी एम ए से नीचे ट्रेड कर करता हुआ दिखाई देता है। कंपनी के कंसोलिडेटेड प्रॉफिट एंड लॉस की फिगर को हम एनालाइज करेंगे तो देखते हैं कंपनी की सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में क्या पोजीशन है। तो कंपनी की सेल को हम देखते हैं जो हमारे पास annual data अवेलेबल है।
मार्च 21, मार्च 22, मार्च 23 और टीटीएम को हम देखेंगे तो जो सेल है मार्च 21 के अंदर वो थी 3114, मार्च 22 में 2913 इसमें एक हल्की गिरावट देखी गई थी। उसके बाद मार्च 23 में इसमें अगेन एक इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिला था और टीटीएम है 3356 का। साथ ही अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट को देखेंगे तो ये 352, 346, 310 और 387 इसमें इंप्रूवमेंट हमें क्लियरली दिखाई देता है। कंपनी की बैलेंस शीट को एनालाइज करेंगे तो हमें ये काफ़ी अट्रैक्टिव दिखाई देती है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं कंपनी के रिजर्व की पोजीशन क्या है तो यहाँ रिजर्व में देखेंगे तो रिजर्व के अंदर जो हमारे पास मार्च 22 और मार्च 23 के अंदर हम इसकी पोजीशन देखते हैं, शायद सितंबर के अंदर देखेंगे इसकी पोजीशन हम, तो जो रिजर्व है वो मार्च 21 के अंदर था 1470 का, 22 में हो गया ये 1489 का, मार्च 23 में 1680 और सितंबर 23 में 1881। रिजर्व में क्लियरली एक अप ट्रेंड आता हुआ दिखाई देता है। साथ ही कंपनी की हम अगर टोटल लायबिलिटीज़ को देखते हैं तो इसमें क्या पोजीशन है कंपनी की। कंपनी की लायबिलिटीज़ जो मार्च ट्वेंटी टू ट्वेंटी के अंदर थी वो फाइव जीरो नाइन सिक्स करोड़ की थी। मार्च 21 में इसमें कमी आई है, उसमें लगातार हम कमी देखते हैं। मार्च 23 में ये 4388 और सितंबर 23 में 4518 करोड़ की इसकी फिगर्स थी जो टोटल लायबिलिटीज़ कंपनी थी, जिसके अंदर जो करंट लायबिलिटीज़ थी वो 233 थी। देखते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न में क्या पोजीशन है तो इसके अंदर प्रमोटर जिसमें कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, उसकी जो ओनरशिप है इसके अंदर वो है 51.32 करोड़। एफ आई आई इसका इसके अंदर 7.60% की इसकी ओनरशिप है। डी आई एस का इसके अंदर डी आई एस म्यूचुअल फंड का इसके अंदर 15.51% का और जनरल पब्लिक की इसके अंदर होल्डिंग है 25.54% की। वापस अपने चार्ट पैटर्न पर देखेंगे कि जो शेयर का प्राइस था अपने लो से पहुंचता हुआ काफ़ी ऊपर भागा था। यहाँ हम देख रहे हैं 26 अक्टूबर को, 26 अक्टूबर का शेयर का प्राइस था 118। यहाँ से शेयर काफ़ी बिल्कुल बिना रुके अपने हाई तक पहुंचा था और इसके ने अपना एक नया हाई बनाया था जो था फर्स्ट फरवरी को, जहाँ पे शेयर का जो हाई था वो था 273 का। उसके बाद इसमें एक कमी हमें देखने को मिलती है, इसमें गिरावट आई थी और शेयर का प्राइस अपने हाई से नीचे पहुंचा था और इसने अपना लो बनाया था अगला जो था ट्वेंटियथ मार्च को, जहाँ पर शेयर का प्राइस था 173 का, यानी अपने हाई 273 से लेकर के 100 रुपये तक इसमें क्लियर गिरावट आ गई थी। साथ ही अगर हम यहाँ पर इसके साथ ही अगर मैं यहाँ पर इसके आरएसआई को देखता हूँ तो आरएसआई में भी देखेंगे कि जो शेयर का जो आरएसआई था वो 70 को क्रॉस कर गया था, यानी ओवरबॉट जोन में था। उसके बाद शेयर के अंदर एक क्लियरली हमने देखा था कि इसमें एक आ, सेलिंग प्रेशर बना था। यहाँ पर अगर मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करता हूँ तो मैं देखूंगा कि इस जो शेयर है उसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 160 रुपीज़ का, यानी कि आप 160 का एक स्टॉप लॉस लेकर के इस शेयर के अंदर एंट्री कर सकते हैं। अभी प्रेजेंटली शेयर अपने जो स्टॉप लॉस है उससे काफ़ी ऊपर ट्रेड करता हुआ दिखाई देता है। आज भी शेयर के अंदर काफ़ी अच्छी मूवमेंट आई थी और शेयर अपने एक सर्टेन लेवल से ऊपर बढ़ता हुआ आगे गया था। अब हमें लगता है कि यहाँ शेयर के अंदर एक लगातार अप ट्रेंड बना हुआ बनता ही जाएगा। हम यहाँ देख रहे हैं कि शेयर के अंदर अब एक क्लियरली अप ट्रेंड आता हुआ दिखाई दे रहा है और शेयर के अंदर अच्छी खासी बाइंग हमें आती हुई दिखाई देती है। तो मेरा ये मानना है कि अब यहाँ शेयर में एक काफ़ी काफ़ी अच्छी बाइंग आती हुई दिखाई देगी और शेयर अब अगली नए हाई की ओर जाता हुआ दिखाई देगा। अगर मैं यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो हम देखेंगे कि जो ट्रेंड लाइन है वो क्लियरली अप ट्रेंड की ओर गई थी, उसके बाद इसमें गिरावट आई थी और अब आने वाले समय में इस शेयर के अंदर काफ़ी अच्छी मूवमेंट हमें आती हुई दिखाई देती है। दोस्तों इस शेयर का जो रेसिस्टेंस लेवल है 220 का है और आने वाले समय में 220 का जो Short term target है वो ईजिली ये अचीव हो जाएगा और उसके बाद शेयर आने वाले समय में एक एक लॉन्ग टर्म हम सिनेरियो लेते हैं एक से दो साल का, तो शेयर आसानी से 560 और 680 के लेवल को क्रॉस करता हुआ चला जाएगा। तो दोस्तों आप इसमें एक इस लेवल पे एंट्री करके एक अच्छा रिटर्न ले सकते हैं। साथ ही किसी भी शेयर में एंट्री करने से पहले आपको उसके सभी रिस्क एंड रिवॉर्ड्स को ज़रूर जान लेना चाहिए। किसी भी शेयर में एंट्री करने से पहले आपको उसके डेटा को भी ज़रूर एनालाइज करना लेना चाहिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी आपको उसकी जानकारी लेनी चाहिए, तभी उसमें एंट्री कीजिए। किसी तरह के लॉस को होने से पहले आपको उसके बारे में सही जानकारी ज़रूर ले लेनी चाहिए। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching.